आज हम लोग बात करेंगे Cloudways की Black Friday deal के बारे में और जो वो लोग एक फ्री प्लगइन दे रहे हैं उसके बारे में भी। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani, यहाँ पर मैं वेब होस्टिंग रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं Cloudways के बारे में। Cloudways एक managed hosting प्रोवाइडर है on top of unmanaged hosting providers जैसे कि Digital Ocean, Vultr, AWS, Google Cloud, उसके ऊपर एक ये मैनेज सर्विस दे देते हैं। मैं इसका ऑलरेडी डिटेल रिव्यू कर चुका हूँ, इसका वीडियो भी आपको मिल जाएगा, ब्लॉग पोस्ट भी मिल जाएगी और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो आप लोग जाके देख सकते हैं। रिसेंटली मैंने बेस्ट वेब होस्टिंग का वीडियो भी बनाया था एंड उसमें Cloudways फर्स्ट रैंक पर था। अब अगर मैं इसकी Black Friday सेल के बारे में बात करूं, Black Friday deal के बारे में बात करूं, तो यहाँ पर आपको 40% तक का डिस्काउंट देखने को मिल रहा है नेक्स्ट फोर मंथ्स के लिए। This is one of the biggest discount on Cloudways. ये आपको सिर्फ साल में एक ही बार देखने को मिलता है Black Friday पर। ये रहेगा 1 December 2021 तक। तो Cloudways चाहिए तो this is the best time to get it. अब यहाँ पर एक और नया ऑफर है, वो है एक कैशे प्लगइन को लेकर के जो भी आपको फ्री में मिल सकता है, वो है object cache plugin. इसकी जो प्राइस है वो है अराउंड $79 पर मंथ, लेकिन ये आपको फ्री में मिल सकता है। कैसे, वो मैं अभी आपको बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको एक टर्म समझना पड़ेगा, ऑब्जेक्ट कैशिंग। ऑब्जेक्ट कैशिंग क्या होती है? ऑब्जेक्ट कैशिंग मतलब जब भी डेटाबेस से कोई क्वेरीज होती है उस क्वेरी को यहाँ पे कैश कर दिया जाता है एंड बार बार डेटाबेस पे यहाँ पे हिट्स नहीं होते हैं। यूजुअली वर्डप्रेस जैसी वेबसाइट जहाँ पे डेटाबेस पे बार बार इंक्वायरीज होती है तो डेटाबेस तक वो बार बार इंक्वायरी नहीं जाएगी, वो जो कैशे बना हुआ है वहीं पर ही जाएगी, तो डेटाबेस पे यहाँ पर कम लोड पड़ता है। तो वर्डप्रेस हो गया, ई कॉमर्स वेबसाइट हो गई, वहाँ पर ऑब्जेक्ट कैशिंग काफ़ी हेल्प करता है। तो इसके दो फायदे रहते हैं, पहला डेटाबेस पे यहाँ पे लोड कम पड़ता है, दूसरा जो क्वेरी का टाइम रहता है वो काफ़ी कम हो जाता है। तो अब यहाँ पर आपको Cloudways पे कैसे मिल सकता है फॉर फ्री, तो इसके लिए यहाँ पे एक बेसिक सी रिक्वायरमेंट है कि जो आपकी रैम है वो मिनिमम टू जी बी की होनी चाहिए या हायर होना चाहिए। मतलब जो भी आप लोग यहाँ पे अपना सर्वर बना रहे हो वो दो जी बी तक का होना चाहिए या फिर उससे बड़ा होना चाहिए, और जो पैकेज है वहाँ पे रेडिस हम लोग इनेबल कर देंगे। जैसे यहाँ पर मैंने अपने दो सर्वर सेटअप करके रखे हैं, एक ये वन जी बी वाला है, एक टू जी बी वाला है, दोनों सिंगापुर के हैं। तो जो दो जी बी वाला सर्वर है सिर्फ यहीं पर ही मुझे ऑब्जेक्ट कैशे का जो प्लगइन है वो मिलेगा, एक जी बी वाले पे नहीं मिलेगा। अब ये कैसे मिलता है, ये आपको ऑटोमेटिकली मिलता है। जैसे यहाँ पर हम लोग अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट को इंस्टॉल कर लेते हैं, जो इनका मल्टी साइट वाला फीचर है उसके थ्रू जैसे ही हम लोग यहाँ पे अपनी वर्डप्रेस डाल लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे प्लगइन ऑटोमेटिकली आपके वर्डप्रेस पे इंस्टॉल हो जाता है। अब जैसे यहाँ पे मैंने कुछ टेस्टिंग भी करी है, ये जैसे मेरी नॉर्मल वेबसाइट है के पी सी एल टेस्ट वाली जो एक जी बी वाले सर्वर के ऊपर है, यहाँ पे रेडिस भी नहीं है एंड यहाँ पे वो ऑब्जेक्ट कैशे का प्लगइन भी नहीं है। यहाँ पे सिंपल से जो ब्रीज कैशे है मैं सिर्फ उसी का यूज़ कर रहा हूँ एंड then object cache का यहाँ पे कोई प्लगइन नहीं है। दूसरी वेबसाइट यहाँ पे मैंने सेटअप करी है अपने दो जी बी वाले सर्वर के ऊपर, यहाँ पर जो प्लगइन है वो मुझे मिला है, इसमें मुझे कोई इंस्टॉलेशन का प्रोसेस नहीं करना था। जैसे मैंने दो जी बी का सर्वर सिलेक्ट किया एंड अपनी वर्डप्रेस को वहाँ पे इंस्टॉल किया, ये जो प्लगइन है ये मेरे पास आ गया। ये हम लोग यहाँ पे नीचे देख सकते हैं ऑब्जेक्ट कैशे प्रो ये कनेक्टेड है, और अगर प्लगइन्स में जाके देखना है तो वहाँ वो भी आपको दिख जाएगा। प्लगइन्स में मस्ट यूज़ के अंदर ये Plugin हमें देखने को मिल जाता है। इसमें आपको ज़्यादा कुछ सेटिंग्स नहीं मिलती है, ये ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाता है एंड बैकग्राउंड में वर्क करता रहता है। ऑब्जेक्ट कैशे प्रो ये यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। तो ये जो 79 डॉलर्स का प्लगइन है ये आपको यहाँ पर फ्री में मिल जाता है। तो यहाँ पर जब मैंने स्पीड टेस्ट किया, दोनों वेबसाइट मेरी सेम ही पैरामीटर्स पे थी, दोनों में सेम ही थीम्स और प्लगइन्स का जब मैंने यूज़ किया था, तो यहाँ पे जो मैंने के पी सी एल टेस्ट पे किया जो कि एक जी बी वाले सर्वर पे, यहाँ पे ऑब्जेक्ट कैशे इनेबल्ड नहीं है, तो फिर यहाँ पे जो मुझे लोड टाइम मिला वो था वन पॉइंट ज़ीरो फोर सेकेंड्स का। एंड देन जब मैंने उसमें प्लगइन डाला तो जो मुझे लोड टाइम मिला वो था एट थ्री थ्री एम एस का। सेम सर्वर सेम लोकेशन, सिर्फ वहाँ पे ऑब्जेक्ट कैशे का फ़र्क था। तो अराउंड यहाँ पे 200 टू 250 एम एस का डिफरेंस आ रहा है। सो ऑब्जेक्ट कैशे लगाने से यहाँ पे फ़र्क तो पड़ता है, लेकिन अभी यहाँ पर आपको डिफरेंस इतना बड़ा इसीलिए नहीं दिख रहा क्योंकि एक तो वेबसाइट पे ट्रैफिक नहीं है। अगर वेबसाइट पे यहाँ पे ज़्यादा ट्रैफिक आएगी तो फिर आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा, स्पीड में रिलायबिलिटी ज़्यादा रहेगी। सेकंड, ई कॉमर्स में यहाँ पर आपको इसके फ़ायदे ज़्यादा देखने को मिलेंगे, जहाँ पर डेटाबेस पे काफ़ी सारी इंक्वायरीज होती रहती है। अब यहाँ पर मैं लोड टेस्ट भी कर सकता हूँ, लेकिन लोड टेस्ट में यहाँ पे दोनों रिजल्ट्स अच्छे ही आएंगे, वो मुझे पता है क्योंकि मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो लोड टेस्ट करके आपको डिफरेंस नहीं पता चलेगा, ये एक्चुअल में तभी पता चलेगा जब आपकी वेबसाइट पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आएगी या फिर जब हम लोग ई कॉमर्स में यहाँ पे परफॉर्म करेंगे। ऑब्जेक्ट कैशे के यहाँ पे डेफिनेटली फ़ायदे होते हैं, आप लोग और रिसर्च कर सकते हो। अगर आपको मुझ पर विश्वास नहीं है तो जाके पढ़ लो ऑब्जेक्ट कैशे क्या होता है, कैसे वर्क करता है, इसके फ़ायदे होते हैं। और अगर आपको ये फ्री में मिल रहा है तो फ़ायदे क्यों नहीं लें इसके हम लोग। सिर्फ आपको यहाँ पर अपना जो सर्वर है उसको अपग्रेड करना है टू जी बी पर, एंड अगर आपको उसकी रिक्वायरमेंट है, अगर आपको उस सर्वर की रिक्वायरमेंट है तो फिर डेफिनेटली हमें यहाँ पर इसको यूज़ करना चाहिए। So that is all for this one. आपको सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे, आर्टिकल का, Cloudways का, डील का, Black Friday डील्स का, सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.